चार महीने कन्या कुमारी से स्रीनागर तक भारत चोड़ो यात्रा हमने की विडियो में आपने मेरा चेहरा देखा मगर हमारे साथ लाखों लोग चले थे हर स्टेट में चले बारिश में गर्मी में बरफ में एक साथ हम सब चले बहुत कुछ सीखने को मिला अभी जब मैं विडियो देख रहा था मुझे बाते याद आ रही थी विडियो में आपने देखा होगा पंजाब में एक मेकैनिक आकर मुझसे मिला मैंने उसके हाथ पकड़े और सालों का सालों की जो तपस्या थी उसकी सालों का जो दर्थ था जो खुशी जो दुख जैसे ही मैंने उसके हाथ पकड़े हाथों से मैंने बात पहचाने हैं वैसे ही लाकों किसानों के साथ जैसे ही हाथ पकड़े थे जैसे ही हाथ मिलाते थे गले लगते थे एक ट्रांस्मिशन सा हो जाता था शुरुआत में बोलने की जरुवत होती थी क्या करते हो कितने बच्चे हैं क्या मुश्किले हैं ये एक एक डेड़ महीना चला उसके बाद बोलने की जरुवत नहीं होती थी जैसे ही हाथ पकड़ा गले लगे सन्नाटे में एक शब्द नहीं बोला जाता था मगर जो उनका दर्द था जो उनकी मेहनत थी एक सेकंड में मुझे समझ आ जाती थी और जो मैं उनसे कहना चाता था बिना कुछ बोले वो समझ जाते थी अभी मैंने देखा आपने वो बोट रेस देखी होगी केरल में उस समय जब मैं बोट में बैठा था पूरी टीम के साथ मैं रोइंग कर रहा था मेरे पैर में भयंकर दर्था मैं उस फोटो में मुझकुर आ रहा हूँ मगर मेरे दिल के अंदर रोना आ रहा था इतना दर्था मैंने यात्रा शुरू की काफी फिट आदमी हूँ दस बारा किलोमेटर ऐसे ही दोड लेता हूँ गमंड था मैंने सोचा था दस बारा किलोमेटर चल लेता हूँ तो 20-25 किलोमेटर चलने में क्या बड़ी बात मेरी माइन में ये था पुरानी इंजरी थी कॉलेज में चोट लगी थी फुटबॉल खेलते हूए मुझे याद है मैं दोड रहा था मेरे दोस्त ने पीछे सरणगी मार दी और घुटने में चोट लगी दर्द गायब हो गया था सानों के लिए दर्द गायब था और अच्छानक जैसे ही मैंने यात्रा शुरू की दर्द वापिस आ गया आप मेरे परिवार हो तो मैं कह सकता हूँ आपसे सुबह उठता था सोचता था कैसे चला जाए और पर उसके बाद सोचता था कि भाई 25 किलोमेटर नहीं 3500 चलने केरला की बात है 3500 किलोमेटर चलने हैं कैसे चलूँगा और फिर कंटेनर से उतरता था चलना शुरू करता था लोगों से मिलता तो पिछले पहले 10-15 दिन में जिसको आप अहंकार कह सकते हो गमंड कह सकते हो वो सारा गायब हो गया क्यूं गायब हुआ क्यूंकि भारत माता ने मुझे मेसिज दिया देखो तुम अगर निकले हो अगर कन्या कुमारी से कश्मीर चलने निकले हो तो अपने दिल से आहंकार मिटाओ घमंड मिटाओ नहीं तो मत चलो और मुझे ये बात सुननी पड़ी मुझे ये बात सुननी पड़ी मुझे में उतनी शक्ती नहीं थी कि मैं इस बात को न सुनू और आस्ते आस्ते मैंने नोटिस किया मेरी आवाज चुप होती गई पहले किसान से मिलता था मैं उसको अपना ग्यान समझाने के कोशिश करता था थोड़ी जो मुझे में जानकारी है खेती के बारे में मनरेगा के बारे में फर्टिलाइजर के बारे में मैं कहने की कोशिश करता था आस्ते आस्ते ही सब बंद हो गया शांति सी आ गई और सनाटे में मैं सुनने लगा ये आस्ते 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 ये बदलाव आया और जब मैं जम्मू कश्मीर पहुँचा वो भी अजीब सी बात थी जब मैं जम्मू कश्मीर पहुँचा मैं बिल्कुल चुप हो गया कहलो जैसे मेडिटेशन करता है प्रियांका और मैं विपासना करते हैं वैसी बात हो गए कि बिल्कुल चुप हो गया मा बैठी हैं मैं छोटा सा था 1977 की बात है चुनाव आया मुझे चुनाव के बारे में कुछ मालूम नहीं था छे साल का था मैं एक दिन घर में अजीब सा महौल था मैं मा के पास गया बैठी हुई हैं इदर नहीं देख रही हैं मा के पास गया मैंने मा से पूछा मा से पूछा ममी क्या हुआ और मा केती हैं हम घर चोड़ रहे हैं तब तक मैं सोचता था कि वो घर हमारा था तो मैंने मा से पूछा मा हम अपने घर को के छोड़ रहे हैं और पहले बार मा ने मुझे बताया कि राहुल यह हमारा घर नहीं है यह सरकार का घर है और अब हमें यहां से जाना है मैंने मा से पूछा मा कहां जाना है कहती है नहीं मालूम नहीं मालूम कहां जाना है मैं हिरान हो गया मैंने सोचा था कि वो हमारा घर था 52 साल हो गए मेरे पास घर नहीं है आज तक घर नहीं है और हमारे परिवार का जो घर है वो अलाबाद में है वो भी हमारा घर नहीं है तो जो घर होता है उसके साथ मेरा बड़ा अजीब सा रिष्टा है मैं बारा तुगलक लेन में रहता हूँ मगर मेरे ले वो घर नहीं है तो जब मैं निकला कन्या कुमारी से निकला मैंने अपने आप से पूछा कि भाई मेरी जिम्मेदारी क्या बनती है अब मैं चल रहा हूँ भारत का दर्शन करने निकला हूँ भारत को समझने के लिए निकला हूँ हजारों लाकों लोग चल रहे हैं भीड हैं मेरी क्या जिम्मेदारी है मैंने थोड़ी देर सोचा और फिर मेरे दिमाग में एक आइडिया आया मेरे आफिस के लोगों को मैंने बुलाया जो मेरे साथ थे मेरे साथ चल रहे थे मैंने उनको कहा देखिए यहां पे हजारों लोग चल रहे हैं धक्का लगेगा लोगों को चोट लगेगी बहुत भीड है हमें एक काम करना है मेरे साथ में मेरे सामने बीस पच्चिस फुट आगे इस तरफ बीस पच्चिस फुट इस तरफ बीस पच्चिस फुट यह जो जगे है यह जो खाली जगे है जिसमें हिंदुस्तान के लोग आएंगे हमसे मिलने आएंगे अगले चार महीने के लिए वो हमारा घर है मतलब यह घर हमारे साथ चलेगा सुबह छे बजे से शाम साथ बजे तक यह घर हमारे साथ चलेगा और मैंने सब से कहा देखिए इस घर में जो भी आएगा अमीर हो गरीब हो बुजर्ग हो युवा हो बच्चा हो किसी भी धर्म का हो किसी भी स्टेट का हो हिंदुस्तान से बाहर का हो जानवर हो उसको ये लगना चाहिए कि मैं आज अपने घर आया हूँ और जब वो यहां से जाए उसे लगना चाहिए कि मैं अपने घर को छोड़ के जा रहा हूँ चोटा सा आइडिया था मगर इसकी गहराई मुझे तब नहीं समझाई जैसे ही मैंने ये किया जिस दिन मैंने ये किया उस दिन यात्रा बदल गई जादू से बदल गई लोग मेरे साथ राजनेतिक बात नहीं कर रहे थे मैंने क्या क्या सुना है मैं आपको बता भी नहीं सकता हूँ हिंदुस्तान की महिलाओं ने मुझे क्या कहा है इस देश के बारे में मैं आपको बता नहीं सकता हूँ युवाओं के दिल में दर्ब क्या है कैसा है मैं आपको बता नहीं सकता समझा नहीं सकता कह सकता हूँ मगर बता समझा नहीं सकता हूँ कितना बोज उठा रहे हैं तो बिल्कुल रिष्टा बदल गया एक उधारन देता हूँ पता नहीं आपने शाइद नहीं देखा चल रहे थे हम सुबह सुबह साइड में एक महिला भीर में खड़ी थी जिजग के उसने ऐसे किया मुझे जैसे ही मैंने देखा मैंने उसको बुलाया मुझे बात अजीब सी लगी मेरे पास आई मैंने हाथ पकड़ा मुझे एकदम मालुम पढ़ गया कि कुछ ना कुछ गल्ट है जैसे मैं प्रियांका का आथ पकड़ता हूं वैसे मैंने उसका हाथ पकड़ा थ। कोई फरक नहीं मैंने सोचा उस समय मैंने सोचा मैंने उस समय सोचा यह میरी बहन नहीं है ये मैं क्या कर रहा हूँ जो मेरा प्यार मेरी बेहन के लिए है मैं इसको कैसे दे रहा हूँ अजीब सा लगा मुझे मेरा हाथ पकड़ती है कहती है राहुल राहुल जी भाईया मैं आप से मिलने आई हूँ क्या बात है मेरा पती मुझे मार रहा है पीट रहा है मैंने का कब कहती है अभी अभी वो मुझे मार रहा था मैं घर से भागी हूँ आप से मिलने तो मैंने का कि पुलीस को बुलाएं कहती है नहीं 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 पुलीस को नहीं बुलाइए फिर मुझे कहती है अब मैं जा रही हूँ वापिस फिर सिर्फ पिटने जा रही हूँ मगर मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहती थी कि मेरे साथ क्या हो रहा है ये महिला अकेली नहीं है ऐसी लाखों करोणों महिला हैं इस देश में तो ये से मुझे सुनने को मिला और इस घर को हम आस्ते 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 जमू कश्मीर तक ले गए पता नहीं शाहिद मेरा परिवार सालों पहले वहां से आया मैंने सोचा कि अजीब सी बात है कन्या कुमारी से कश्मीर तक मैं ये इस चोटे से घर को ले जा रहा हूँ और यहां मुझे लग रहा है कि मैं वापिस अपने घर जा रहा हूँ कश्मीर में हम गुस्ते हैं वैली से पहले बर्फ है धूप है जैसे आज और हजारों लोग हमारे साथ चल रहे हैं एक लड़का आता है मेरे पास मेरे साथ चलता है और मुझे से कहता है राहूल जी मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ मैंने का क्या कहता है राहूल जी जब कश्मीर के लोगों को दुख होता है जब हमारे दिल में चोट लगती है तो बाकी हिंदुस्तान के लोगों को खुशी क्यों होती है मैंने का गल्द फेहमी में हो ऐसी कोई बात नहीं है मैं कन्या कुमारी से यहां तक आया हूँ मैं दावा दे के कह सकता हूँ कि करोणों लोगों के दिल में यह भावना नहीं है करोणों लोग हर हिंदुस्तानी के दर्द के साथ हर हिंदुस्तानी के साथ खड़े है चुने हुए लोग है मैंने कुआ चुने हुए लोग है जो खुश होते हैं हजारों में होंगे मगर हिंदुस्तान में करोणों लोग है मेरी आँख में आँख मिलाता है कहता है राहुल जी आज आपने मुझे बहुत खुश कर दिया आपने मुझे बहुत खुश कर दिया बातचीत करते हुए मैं देख रहा था चारों और चारों और तिरंगा सडक पे तिरंगा पहनों पे तिरंगा पीछे तिरंगा आगे तिरंगा सब जगे तिरंगा फिर हम वैली में घुशे वैली में घुशते हैं बादल चा जाते हैं दूप गायब हो जाती है और जैसे ही हम घुशते हैं पुलिस वालों ने हमें कहा था कि दो हजार लोग आएंगे मेरे सिक्यरिटी वालों वालों ने सोचा था दो हजार लोग आएंगे जैसे ही हम घुशते हैं वहाँ पे चालिस हजार लोग खड़े जैसे ही पुलीस वालों ने 40,000 लोगों को देखा रसी छोड़ के भाग गए हम देख रहे हैं जिसको रोप पार्टी कहते हैं वो सब गायब हो गई सब गायब हो गई मैं देख रहा था हिंदुस्तान के सबसे terrorist-infested जिले में जहां भी आप देखो तिरंगा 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 सब जगे कौन उठाई थे तिरंगा हमारे पास सिर्फ 125 यात्री थे कश्मीर के लोग तिरंगा उठाई थे एक नहीं उठाया था हजारों ने उठा रखा था और यही कहानी पूरे कश्मीर में अनंतनाग पुलवामा जिसको टर्रिस इंफेक्टिड डिस्ट्रिक का जाता है हर डिस्ट्रिक में पहाणों पे सड़क पे आगे पीछे तिरंगा किसके हाथ में कश्मीरी युवाओं के हाथ में CRPF के लोग मुझसे कह रहें यह तो हमने कभी जिंदगी में नहीं देखा यह क्या हो गया फिर माया पार्लिमेंट में बने प्रधान मंत्री जी का बाशन सुना कहते हैं कि मैंने भी जाके लाल चौक में तिरंगा फिराया था मैं सुन रहा था मैंने सोचा देखिए हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को बात समझ नहीं आई बात समझ नहीं आई नरेंद्र मोधी जी ने बीजेपी के पंदरा बीस लोगों के साथ जाकर लाल चौक पे तिरंगा फिराया भारत चोड़ो यात्रा ने लाखों कश्मीरी युवाओं के हाथ से तिरंगा फिराया प्रधान मंत्री को फरक नहीं समझाया हमने हिंदुस्तान की भावना इस जंडे की भावना जमू कश्मीर के युवाओं के अंदर डाल दी आपने अपने जंडे की भावना जमू कश्मीर के युवाओं से ठीन ली ये फरक है हम में और आप में ये जो जंडा है ये जो तिरंगा है ये दिल की भावना है ये दिल के अंदर से आती है हमने इस भावना को कश्मीर के युवाओं के दिल के अंदर जगाया हमने उनसे नहीं का कि भाईया तुम्हे तिरंगा लहराना है तुम्हे तिरंगा उठा के चलना है नहीं किसी से नहीं कहा अपने आप आए हजारों लाकों आए और अपने हाथ में तिरंगा उठाके चले क्यूं चले मैं आपको बताता हूँ कश्मीरी हुआ ने मुझे कहा मुझे कहता है राहुल जी आज मैं आपके साथ तिरंगा लिये चल रहा हूँ जानते हूँ क्यों कहते क्यूंकि आपने हम पर और मुझ पर भरोसा किया है आपने अपना दिल हमारे ले खोला है और हम अपना दिल आपके ले खोलेंगे यह फरक है हिंदुस्तान एक भावना है एक सोचने का तरीका है इज़त है आदर है महबबत है और यह जो जंडा है जो तिरंगा है इस भावना का यह चिन है और भारत जोड़ो यात्रा ने इस भावना को पूरे देश में फिलाया है और यह काम राहूल गांदी ने नहीं किया है यह काम कॉंग्रेस के कार्यकरता ने किया है कॉंग्रेस के निताओं ने किया है हिंदुस्तान की जंता ने किया है अब देखिए देखिए सरकार की सोच के बारे मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कुछ दिन पहले इंटर्वियू में एक मंत्री ने कहा कि चाइना की एकॉनमी हिंदुस्तान की एकॉनमी से बड़ी है तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं चाइना की एकॉनमी हिंदुस्तान की एकॉनमी से बड़ी है तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं जब अंग्रेज हम पर राज करते थे क्या उनकी एकॉनमी हमारी एकॉनमी से छोटी थी लड़ाई इसका मतलब जो आपसे शक्तिमान है उससे आप लड़ो ही मत जो आपसे कमजोर है उसी से लड़ो इसको कायरता कहा जाता है सावर कर की विचारधारा सावर कर की विचारधारा अगर जो आपके सामने आपसे कगड़ा है मजबूत है तो उसके सामने अपना सिर जुका दो मत्थम टेक दू हिंदुस्तान हिंदुस्तान के मंत्री कह रहे है हिंदुस्तान का मंत्री चाइना से कह रहा है कि आपकी economy हमसे बड़ी है तो हम आपके सामने खड़े नहीं हो सकते है इसको क्या nationalism कहते है इसको देश भक्ति कहते है क्या ये कौन सी देश भक्ति है ये कौन सी देश भक्ति है जो आपसे कमजोर है उसको आप मारो और जो आपसे मजबूत है उसके सामने आप जुक जाओ शब्द है इसके लिए महात्मा गांधी कहते थे सत्यग रहा की बात करते थे सत्यग रहा का मतलब सत्यग रहा का मतलब सत्य के राष्टे को कभी मत छोड़ो सत्य के राष्टे को कभी मत छोड़ो इनके लिए एक नया शब्द है RSS BJP वालों के लिए हम है सत्यग रही वो है सत्यग रही ये सत्य के लिए कुछ भी कर लेंगे ये किसी से भी मिल जाएंगे किसी के सामने जुख जाएंगे सत्ता के लिए ये इनकी सचाई है आकरी बात और मुझे बात समझ नहीं आई पार्लिमंट हाउस में मैंने एक उद्योग पती पे आकरमन किया अदानी जी पे मैंने आकरमन किया मैंने कहा कि अदानी जी 609 नंबर से दूसरे नंबर तक कैसे पहुँचे आपकी जो फॉर्ण पॉलिसी बनती है चाहे वो बंगलादेश हो चाहे वो इस्रेल हो ऑस्ट्रेलिया हो स्री लंका हो सब जगे उनको फाइदा मिलता है इस्रेल में सारे के सारे defense के contract मिल गए स्री लंका में एक व्यक्ति कहता है कि राज़ पाकसाजी ने उने कहा कि नरेंद्र मोधी जी ने दबाव डाल कर अधानी जी को कॉंट्रैक दिलवाया तो मैंने सिर्फ एक सवाल पूछा नरेंद्र मोधी जी आपका अधानी जी से रिष्टा क्या है मैंने और कुछ नहीं कहा मैंने सिर्फ सवाल पूछा भाईया बता दो रिष्टा क्या है तो में नरेंद्र मोधी जी ऐसे बैठें नरेंद्र मोधी जी अधानी जी के हवाई जाज में रिलाक्स करते हुए दिख रहे हैं तो मैंने पूचा भाई अब आपने नोटेस किया होगा कि पूरी की पूरी सरकार सारे के सारे मंत्री अधानी जी के रक्षा करने लग गए अधानी जी की रक्षा करने लग गए कहते हैं जो अधानी जी पर आकरमन करता है वो देश द्रोही है मतलब अधानी जी देश के सबसे बड़े देश बग बन गए और बीजेपी और आरेसेस इस व्यक्ति की रक्षा कर रही है सवाल ये उठता है रक्षा क्यों कर रही है क्या है सदानी में जो बीजेपी और आरेसेस को सब मंत्रियों को इसकी रक्षा करने की जरूरत पड़ रही है नहीं सुनिये और सबसे बड़ा सवाल सबसे बड़ा सवाल ये जो शेल कंपनीज है जो हजानों करोड रुपिया हिंदुस्तान भेज रही है ये किसकी है इसमें किसका पैसा है अदानी जी डिफेंस इंडस्री में काम करते है डिफेंस इंडस्री में काम करते है और हिंदुस्तान की सरकार को ये भी नहीं मालू कि अदानी जी की शेल कंपनीज है भार इसमें इंवेस्टिकेशन क्यों नहीं हो रहा जेपीसी क्यों नहीं हो रही डिफेंस का मामला है देश की रक्षा का मामला है पता तो लगाना चाहिए यह पैसा किसका है, शेल कमपनीज किसकी है, मगन नहीं तो यह बहुत बड़ा सवाल है LIC का इंवेस्मेंट है उनका नुक्सान हुआ है औस्टेलिया में फोटो दिखती है, नरेंदर मोदी जी बैटे है, स्टेट बैंक चेमन बैटे है वहाँ के चीफ मिनिस्टर बैटे है, अदानी जी बैटे है, एक मेज पर स्टेट बैंक एक बिलियन डॉलर का लोन दे रहा है नरेंद्र मोधी जी उस मेज पे क्यों बैठे है क्या लेना देना नरेंद्र मोधी जी का स्टेट बैंक और अधानी के बीच में क्या लेना देना तो ये सवाल है और ये सवाल मैंने पूछे नरेंद्र मोधी जी से पूछे बहुत सीधा जवाब था कोई रिष्टा नहीं है सिंपल सा जवाब था हमने पूछा रिष्टा क्या है नरेंद्र मोदी जी कह सकते थे कोई रिष्टा नहीं मगर रिष्टा है रिष्टा है भाईयों और बेनो अदानी अदानी जी और मोदी जी एक हैं एक हैं और देश का पूरा का पूरा धन पूरा का पूरा धन एक व्यक्ति के हाथ में जा रहा है एर्पोर्ट, स्पोर्ट, डिफेंस, इंफ्रस्ट्रक्चर, स्टॉरेज, एग्रिकल्च्रल स्टॉरेज, सेब, हिमाचल प्रदेश में सेब, कश्मीर में सेब पूरा का पूरा धन एक व्यक्ति के हाथ में जा रहा है और जब हम प्रदान मंत्री से पूछते हैं ये 609 से 2 कैसे पहुचा बस ये बता दीजिये रिष्टा क्या है हमारी पूरी की पूरी स्पीच एक्सपंज हो जाती कारगे जी की पूरी की पूरी स्पीच एक्सपंज हो जाती अदानी जी के बारे में हिंदुस्तान के पार्लिमंट हाउस में सवाल नहीं पूछा जा सकता है हम पूछेंगे एक बार नहीं हजारों बार पूछेंगे रुकेंगे नहीं जब तक सचाई नहीं निकलेगी अदानी जी की सच्चाई नहीं निकलेगी तब तक हम नहीं रुकेंगे क्योंकि और इसका एक कारण है भाई और बेहनो और खास तोर से जो लोग अदानी जी के कमपनी में काम करते हैं उनसे मैं कहना चाहता हूँ ये आपकी जो कमपनी है ये देश को नुकसान पहुचा रही है ये देश के पूरे के पूरे इंफ्रस्ट्रक्चर को छीन रही है बाईयों और बेहनों याद रखिये अजादी की लड़ाई भी इस्ट इंडिया कमपनी के खिलाफ हुई थी वो भी एक कमपनी थी उस कमपनी ने भी हिंदुस्तान का सारा धन सारा इंफ्रस्ट्रक्चर पोर्ट्स सारा गसारा उठा लिया था इतिहास रिपीट हो रहा है इतिहास रिपीट हो रहा है ये देश के खिलाफ काम हो रहा है और अगर देश के खिलाफ काम होगा तो कॉंग्रेस पार्टी खड़ी हो जाएगी लड़ जाएगी आकरी बात कहना चाहता हूँ देखिए ये पार्टी तपस्वियों की पार्टी है ये पुझारियों की पार्टी नहीं है ये तपस्वियों की पार्टी है ये तपस्या की पार्टी है और आपने देखा आपने देखा छोटी सी तपस्या की चार महीने की तपस्या की और आपने देखा कॉंग्रेस पार्टी में कैसी जान आई कॉंग्रेस पार्टी के कारेकरता में कैसी जान आई देश में कैसी जान आई तपस्या बंद नहीं होनी चाहिए तपस्या बंद नहीं होनी चाहिए प्रोग्राम चलना चाहिए तपस्या का प्रोग्राम होना चाहिए उसमें हर कॉंग्रेस के कार्यकरता को शामिल होना चाहिए हर नेता को शामिल होना चाहिए उस प्रोग्राम में दर्द लगना चाहिए, मुश्किल होनी चाहिए, पसीना निकलना चाहिए, चोट लगनी चाहिए कारगे जी, कॉंग्रेस के प्रेजिडेंट हैं, सीनियर नेता बैठे हैं तपस्या का प्रोग्राम बनाएए, हम सब मिलकर तपस्या में शामिल होंगे, अपना खून, अपना पसीना इस देश को देंगे और जैसे मैं आपको गैरंटी देता हूँ, जैसे ही हम तपस्या में खड़े हो जाएंगे, पूरा का पूरा हिंदुस्तान हमारे साथ तपस्या में खड़ा हो जाएगा, क्योंकि ये देश तपस्यों का है तो प्रोग्राम बनाईए, खारगे जी प्रोग्राम बनाईए, आपकी पूरी की पूरी टीम, जिसमें मैं शामिल हूँ, कॉंग्रेस के सब नेता शामिल है, हर एक कार्यकरता शामिल है, देश की जनता शामिल है, उस प्रोग्राम को हम चलाएंगे, तपस्या करेंगे, नमस्कार